हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक नया passport बनवाए हैं और उस passport का स्टेटस आप चेक करना चाहते हैं कि आपका जो passport है वो कहां से कहां तक पहुंचा है, इसको अगर आप देखना चाहते हैं तो video को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। इस video में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप करके बताया हूं कि किस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका passport कहां से कहां तक pahuncha है। तो चलिए फिर video को शुरू करते हैं। Video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड अपने passport के स्टेटस को चेक करने के लिए video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हूं, उस पर क्लिक करके आप passport के ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। अगर आप उस लिंक पे क्लिक नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे passport लिख करके आपको सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं W W passport India dot G O V dot in आ गया, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से आ जाएगा, तो इसको आपको हटा देना होगा इस पर क्लिक करके। और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे, लेकिन फ्रेंड आपको क्लिक करना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस, इस पे आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे जो ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे फ्रेंड लिख रहा है सेलेक्ट एप्लीकेशन टाइप, तो आपको सेलेक्ट वाले पे क्लिक करना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं सबसे ऊपर passport लिखा है पीसीसी, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे पूछ रहा है फाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ, आपको दोनों चीज़ यहाँ पे डालना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आप अपना इस पे क्लिक करके इस कोने वाले पे इस पे क्लिक करके आप अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिएगा। और फाइल नंबर जब आप फॉर्म भरवाते हैं, ऑनलाइन करवाते हैं passport का, तो वहाँ पे फाइल नंबर मिलता है, उस फाइल नंबर को और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल करके ट्रैक स्टेटस पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे मैं सब कुछ डाल के ट्रैक स्टेटस पे क्लिक कर दे रहा हूँ। ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं आपका फाइल नंबर सबसे ऊपर यहाँ पे आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, नेम यहाँ पे गिवन नेम जो जिसके नाम से यहाँ पे अप्लाई हुआ रहेगा उसका नेम आ जाएगा। टाइप ऑफ अप्लीकेबल यहाँ पे नॉर्मल है और यहाँ पे एप्लीकेशन रिसीव्ड ऑन डेट उन्नीस चार दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे देख सकते हैं रिसीव्ड ऑन डेट है, मतलब जिस दिन हम लोग वहाँ पे पासपोर्ट ऑफिस पे गए थे वो वाला डेट यहाँ पे दिखाई दे रहा है उन्नीस चार दो हज़ार इक्कीस। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे लिख रहा है स्टेटस में, यहाँ पे नीचे लिख रहा है passport, यहाँ पे पासपोर्ट नंबर यहाँ पे दे दिया गया, has been dispatch, dispatch on यहाँ पे लिख रहा है अठारह पाँच इक्कीस, view speed post tracking number.
तो यहाँ पे ट्रैकिंग नंबर दे दिया है। तो फ्रेंड जैसे मान लीजिए यहाँ पे अगर आपका भी यहाँ पे लिख रहा है कि डिस्पैच कर दिया गया है और आपके घर पे अभी नहीं पहुँचा है, तो ट्रैकिंग नंबर से अब आपको चेक करना होगा कि वो पासपोर्ट अब कहाँ से कहाँ तक है, अभी क्यों इतना टाइम लगा आपके घर पे आने तक, मतलब कितना टाइम और लगेगा, पूरा डिटेल आप जानने के लिए इसको आपको कॉपी कर लेना होगा। ट्रैकिंग नंबर जो यहाँ पे नीचे लिखा है इसको आपको कॉपी करना होगा। तो यहाँ पे मैं कॉपी कर ले रहा हूँ। कॉपी करने के बाद फ्रेंड यहाँ से आपको बैक कर लेना होगा और यहाँ पे फ्रेंड आपको टाइप करना होगा इंडिया पोस्ट। टाइप करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है इंडिया पोस्ट, तो इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैक एंड ट्रेस यहाँ पे लिखा है, ट्रैक एंड ट्रेस। तो आपको यहाँ पे कंसाइनमेंट यहाँ पे लिख रहा है और कंप्लेंट लिख रहा है। तो यहाँ पे फ्रेंड आपको अपना जो ट्रैकिंग नंबर है वो, वो यहाँ पे पेस्ट कर देना होगा। और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं जो भी यहाँ पे कैप्चा दिया गया है, यहाँ पे सेवन माइनस वन यहाँ पे दिया गया, तो यहाँ पे छः मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, तो छः लिख दिया। छः लिखने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं आपको ट्रैक नाउ पर क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैंने ट्रैक नाउ पर क्लिक कर दिया। ट्रैक नाउ पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं पूरा डिटेल यहाँ पे लिख रहा है। सबसे नीचे आप यहाँ पे आ जाइए, अट्ठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे देख सकते हैं छः बज के अड़तालीस मिनट लिख रहा है बयालीस सेकंड पे Lucknow B N P L S P hub यहाँ पे लिख रहा है आइटम बुकड हो गया है। अट्ठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को सात बज के सात मिनट पे आइटम बैग्ड यहाँ पे लिख रहा है। उसके बाद अट्ठारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को आइटम डिस्पाच हो गया है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह को डिस्पाच हुआ है और बाईस पाँच दो हज़ार इक्कीस को गोरखपुर में आ चुका था। लखनऊ से गोरखपुर आने में यहाँ पे देख सकते हैं चार दिन का टाइम ले लिया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फिर से बाईस को ही आइटम बैग्ड हुआ, उसके बाद फिर से डिस्पाच हुआ और फिर से बाईस को ही यहाँ पे देख सकते हैं गोरखपुर आर एम एस रिसीव्ड हुआ, फिर से डिस्पाच हुआ। तो हमारे यहाँ जो चौरी चौरा है वहाँ पर आया, चौरी चौरा से यहाँ पे देख सकते हैं आइटम फिर से बैग्ड हुआ, उसके बाद फिर से डिस्पाच हुआ और यहाँ पर फिर से आ गया है। यहाँ पे देख सकते हैं चौरी चौरा, चौरी चौरा से फिर से हमारा जो गांव है गांव में आ चुका है चौबीस तारीख को, मतलब अट्ठारह तारीख को पैक हुआ, अट्ठारह के बाद पच्चीस चौबीस तारीख, चौबीस तारीख यहाँ पे देख सकते हैं चौबीस पाँच दो हज़ार इक्कीस को सत्रह बज के पंद्रह मिनट, मतलब पाँच बज के पंद्रह मिनट पर यहाँ पे हमारे गांव में आ चुका है और आइटम डिलीवरी कंफर्म्ड यहाँ पे लिख रहा है कि जो आइटम है वो डिलीवरी यहाँ पे कंफर्म हो चुका है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप भी अपना चेक कर सकते हैं कि आपका पासपोर्ट कहाँ से कहाँ तक पहुँचा है और वह कितने दिनों में आपके घर पे आ जाएगा। तो फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो टाइम लगा है छः दिन का लगा है। छः दिन में हमको हमारा जो पासपोर्ट है वो मिल चुका है।
तो फ्रेंड उम्मीद करता हूं कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।